सहारा रिफंड को लेकर बड़ा बेट है जानिये निवेशकों ने सहारा इंडिया परिवार से जुड़ी सहकारी समितियों में निवेश किया था लेकिन वे कभी नहीं सोचा था कि उनका निवेश इतनी जल्दी वापस मिलेगा प्राप्त जानकारी के नुसार सहारा रिफंड पोर्टल जो सहकारीता मंतराले और माननी सहकारीता मंतरी अमिश्या के निद्रत्व में शुरू हुआ है अब सहारा के सभी सम्मानित निवेशकों को उनके पैसे वापस करने का काम करेगा हाला कि सहकारीता मंतराले ने इस पस्ट कर दिया कि धन लोगों को ब्याज के साथ मिलेगा जिसका उधाटन भी हुआ है आपको बता दें कि अभी तक केवल 122 जमा करताओं को उनके पैसे वापस मिले हैं हाला के एक महतोपूर्ण खबर निउज इंडिया मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के सूत्रों से मिली है मौजूदा तथ्यों से पता चलता है कि सहरा इंडिया परिवार की स्तहकारी समितियों में निवेश किया गया धन जल्द वापस किया जाएगा और प्रक्रिया लगबग समाप्त हो चुकी है आपको बता दें कि सहरा की क्रेडिट कोपरेटिव सोसाइटी और सी आर सी एक क्लेम भरने के बाद उनका सत्यापन कर रहे हैं कि रक्षावंदन से पहले ये राशी का बटवारा शुरू हो सकता है हलाकि 122 जमाकरताओं को अभी भुक्तान किया गया है जिन लोगों को अभी पैसा नहीं मिला है वे भी जल्दी ही भुक्तान करने की उम्मीद कर रहे हैं क्या केवल 10,000 रुपे मिलेंगे बाकी का करना होगा इंतजार सहरा इंडिया की सहकारी समितियों में अपना पैसा लगाने वाले गरीब जमाकरताओं का कहना है कि क्या सरकार केवल उनको 10,000 की राशी देकर संतुष्ट करना चाहती है वही निवेशकों ने बताया कि उन्होंने सहारा की कंपनियों में लाखों लाख रुपई निवेश किये थे जिसमें से अगर 10,000 रुपे भी वापस किये जाते हैं तो उनसे उनकरीब जमाकरताओं के घर का चूला तक नहीं जल सकेगा आज लोगों की जेब में पैसा नहीं है ऐसे में एक 10,000 से उनकरीबों का कुछ नहीं होने वाला है सहारा इंडिया रिफंड वहीं अगर सहकारिता मंत्राले की बात करें वहीं अगली किस्त के माध्यम से करीब 20,000 और सहकारिता मंत्राले जारी कर सकता है परन्तु इसका अभी तक कोई official update सामने निकल कर नहीं आई है पोर्टल को ले कर अभी भी समस्तिया में है निवेशक जब से सहारा इंडिया का रिफंड पोर्टल जारी हुआ है तब से ही निरत्तर सहारा की जमाकरताओं को कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है जिन मैंसे कुछ कौमन परेशानिया हमारे भी समक्षा चुकी है जिसका समाधान हमने उन निवेशकों को दिया है आपको बता दें कि कुछ ऐसी खास परेशानिया सामने निकल कर आ रही हैं जिन से निवेशक काफी ज्यादा परिशान है जिन में से सबसे बड़ी परिशानी उस निवेशक के जिले में सहरा का आफिस बंद होना है जो कि देश के अलग-अलग कौनों में शहर के कई आफिस हैं परन्तु लगातार दर्ज होती है फाइयार समेथ कानूनी कारवाईयों क कारण सहरा ने अपने दफ्तरों को बंद कर रखा है जिनके कारण कई लोगों को उनके ओरजिनल कागज तक वापस नहीं मिल सके हैं